पिक्चर अच्छी लगी पिक्चर अच्छी बनी है जो प्रोडूसर डारेक्टर का जो इरादा था कि पब्लिक को सिक्षित करें 370 के लिए उसमें वो पूरी तरह कामियाद है और हम फिल्म की बात करें तो 370 यह कैसा एक जिसे लागू करने के लिए बहुत कुछ कास्मेर ने समय है तो वो सब घटाएं फिल्मों में दिखाई गई हाँ, पूरी तरह से दिखाई 370 हटाने से पहले वो लोग क्या क्या किए और हम लोग को कितना रोके और हम लोग नहीं हटा सके बीच में भी ये कलम आई थी हटाने के लिए लेकिन वो लोग फेल हो गए थे इस बार जब पूरी मीटिंग होई और गवर्मेंट में और हमारे पधाल मंत्री और हमारे ग्रेव मंत्री ने फेसला किया कि यह तो बहुत ही ज्याजतिया हो गई है इसको उटा नहीं है और उन्होंने बहुत चेस्टा करके यह हटाई सब्सक्राइब कौन सा सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब करते हैं और उसने जो फाइडिंग मैटिंग का सीन के बहुत अच्छा चलाती है सब्सक्राइब कर रही है यह घर बेठे तो पता चलेगा नहीं और इतना विस्तरित वीवरन पिक्चर द्वारा ही पता चलता है तो सबको देखना जैए और समझना चाहिए पांच में से चार अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा और फिल्म को कितना च्छा देना सब्सक्राइब कैसी थी अफ्टर 370 यह करने के बाद कैसी है यह आज पता चला और पहले 370 की पहले भी कैसी थी यह भी इसका हमको कोई अंदाजा नहीं था सिर्फ हम टीवी पे देखते हैं आज भी सुनते हैं सिर्फ सुनने से मिस्गाइड बहुत हो जाते हैं आज सही मे पता चला कि क्या हो गया था एक्षिल में कैसे लोग सहन कर रहे थे कैसे टेररिजम था हमारे ही पॉलिटेशिंस उनको कैसे मिले हुए थे यह सब आज पता चलता है कितना च्छा देना चाहेंगे तो क्लिट्वल जानना चाहेंगे 370 फिल्म आपको के असा लगी है और मुझे बहुत अच्छी फिल्म लगी है और बैस पाच मुझे लगा कि नो विस्टेज ऑफ टाइम है कट टू कट शुरू होती है कट टू कट खतम होती है पूरी स्टोरी लाइन जो है मुद्दे को पकड़ के चलती है और फिल्म को एजीली समझाने के लिए थोड़े चैप्टर्स में डिवाइड किया है तो ओडियन्स के लिए समझना भी आसान होगा और फिल्म जो है अदित्य सौराणिया देशा के उनका डिर्रेक्शन बहुत शांदार है ओवरॉल जो फिल्म है वो आपको हिट करती है टॉपिक जो है sensitive है बहुत सालों से इसके बारे में हम बात करते हुए आ रहे हैं उस चीज़ को फिल्म के माध्यम से बड़े परदे पर किसी ने दिखाने के हिम्मत किये पहली बात उसे सलाम करता हूँ इस फिल्म में जैसा मैंने का कि इसी कहानी तो है नहीं कि जहां पर मन से डाल दिया हो यह जो एक पूरी जो वाक्या है जो घटना करम है उस चीज़ को कैसे साल बाए साल महने बाए महने कैसे एक उसको बांध के जो जोड़ी बनाई है अपनी माला बनाई है आपकी स्टोरी की वह दिखाया गया है पुल्वामा एक बहुत ही बहुत दर्दनी हाथसा था भारत की डिफेंस की हिस्ट्री में और उस चीज़ का हमन की जो पाहनद गोलिए और कैसे उससी से बहुत फायदा होगा वह जानकर भी बहुत अच्छा ताइम को और अगर किसी डिरेक्टर को अगर ये कोई कहे कि आपकी फिल्म ने बिल्कुल टाइम नहीं वेस्किया तो सबसे पहले यही बता देता है कि उनका काम अच्छा रहा है जो आपको लगा कि यह नई भी होता तो भी चल जाता या तो यार इसे काफी नाटके रुपांतर टाइप का बता दिया गया ऐसा नहीं लगता है बहुत सारे ऐसे मुद्धे होते हैं जो शायद से डीप थरो रिसर्च के बाद ही कोई निरदेशक स्क्रीन पर दिखा सकता है और यहां पर उन्हों ने वो दिखाया है तो पता चलता है कि इसके पीछे शायद से कुछ सालों का उनका रिसर्च रहा है और काफी मेहनत है चोड़ी चीज़े जो है वो दिखती है मुझे अगर आप पूछे तो फर्स्टाफ से कना वैसे तो मेरे लिए 19-20 का ही मामला है पर बिकॉस फर्स्टाफ जब शुरू होता है तो आपको बिल्डब देते हैं वो लोग थोड़ा सा तो मुझे फर्स्टाफ थोड़ा सा उसमें बेटर लगता है सेकेंड आप में क्योंकि आपको पता है कि दीरे दीरे अब जो है वो क्या होने वाला है तो इसलिए मुझे फर्स्टाफ थोड़ा सा ज्यादा बटाएंगे मोवी के लिए ओर्डियंस को बताना चाहूंगा कि आप भले ही किसी भी प्रकार की राजनेतिक सोच या की है और किस तरीके से किस सोच के साथ इस्सको फूरा आजाम दिया गया है और इसमें कितने लोगों की मेहनत लगती है और इस चीज